हेलो एवरीवन, आप सभी का हमारे YouTube channel US virtual campus में स्वागत है। मैं उदय शंकर और आज की इस वीडियो सेशन में हम लोग World Geography के ऊपर बात करेंगे। World Geography का आज का हमारा ये पार्ट नंबर सी होगा और आज के इस World Geography में हम लोग बात करेंगे Europe को लेकर के। Europe एक बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्टिनेंट है, जहां तक प्रॉस्पेरिटी की बात है, संपन्नता की बात है, एडवांसमेंट की बात है। इसके पिछले वाले वीडियो सेशन में हम लोगों ने एशिया और अफ्रीका के बारे में सारी महत्वपूर्ण चीजों को हम लोगों ने देख लिया है। आज का हमारा ये वीडियो सेशन पूरी तरह से Europe के ऊपर आधारित होगा। Europe से जुड़ी हुई उन सारी चीजों को देखेंगे जो कि एग्जामिनेशन दृष्टिकोण से बहुत इंपॉर्टेंट है। तो चलिए इसमें जो इंपॉर्टेंट बातें हैं उसको लेके चलते हैं। Europe का पहले साइज देख लेते हैं। Europe दुनिया का छठा सबसे बड़ा कॉन्टिनेंट है। मतलब कहने का तात्पर्य कि सबसे बड़ा जो है वो आपका एशिया है और ये नीचे से ना ये दूसरे स्थान पर है। मतलब ये ऊपर का है तो ऊपर से ये छठे रैंक पर ये आता है साइज को लेकर के। भारत से इसका आकार है ना लगभग तीन गुना बड़ा है। बस ये इतना ही बड़ा कॉन्टिनेंट है कि भारत से यह मतलब तीन गुना बड़ा ये कॉन्टिनेंट है। तो चलिए Europe का जो आकार है भारत से कितना गुना बड़ा है, भारत के परिप्रेक्ष्य में रखकर इसको देखते हैं। तो Europe जो है भारत से, ठीक है ना, तीन गुना बड़ा कॉन्टिनेंट है। चलिए बस बस इतना ही आप जानिए। चलिए अब हम लोग बहुत इंपॉर्टेंट सेक्शन की ओर जा रहे हैं, Europe के पॉलिटिकल डिवीजन। जैसे कि आप लोगों ने सुना होगा यूके, यूनाइटेड किंगडम। अब अब हम लोग देखेंगे इस वीडियो सेशन में यूके के अंतर्गत कौन कौन से देश आते हैं। आप लोगों ने अक्सर सुना होगा ग्रेट ब्रिटेन। देखिए तो ग्रेट ब्रिटेन में देखेंगे कि कौन कौन से देश शामिल हैं, ठीक है ना। आप लोगों ने अक्सर सुना होगा सीआईएस, है ना, कॉमनवेल्थ ऑफ इंडिपेंडेंट स्टेट्स। तो इन सारी चीजों का वर्णन अब हम लोग देखने जा रहे हैं, ठीक है ना। चलिए तो हमारा अब का जो टॉपिक होगा वो टॉपिक, थोड़ा सा टॉपिक जान लिया जाए कि अभी हम लोग टॉपिक क्या करने जा रहे हैं। तो पॉलिटिकल डिवीजन, Europe के पॉलिटिकल डिवीजन के बारे में बात करेंगे। तो जो शीर्षक होगा हमारा, ठीक है ना, वो इस तरह से होगा, पॉलिटिकल डिवीजन। अब पॉलिटिकल डिवीजन किसका, तो Europe का, ठीक है ना। चलिए अब हम लोग Europe के पॉलिटिकल डिवीजन को लेकर चल रहे हैं। इसमें उन सारे ग्रुप ऑफ कंट्रीज को देखेंगे। सबसे पहला इसमें जो लाइनर हमारा जो सेकंड होने वाला है वो ये है कि चलिए सबसे पहले लेके चलते हैं ग्रेट ब्रिटेन, ठीक है ना। सबसे पहले हम लोग लेके चलते हैं ग्रेट ब्रिटेन। अब हम लोग ये देखेंगे कि ग्रेट ब्रिटेन में कौन कौन से देश आते हैं। इसमें आता है इंग्लैंड, ठीक है ना, ग्रेट ब्रिटेन में आता है इंग्लैंड। चलिए इसके बाद आता है स्कॉटलैंड, ठीक है ना, इसके बाद आता है स्कॉटलैंड और इसके बाद आता है वेल्स। ये तीन जो देश है ना, ये मिलकर के क्या बनाते हैं, ये ग्रेट ब्रिटेन बनाते हैं। इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं तो हमें मिलता है यूनाइटेड किंगडम, ठीक है ना, हमें मिलता है शॉर्ट में यूके, यूके कहते हैं इसको। चलिए तो हमारा जो नेक्स्ट जो होगा वो होगा यूनाइटेड किंगडम। देखते हैं कि यूनाइटेड किंगडम में कौन कौन से देश शामिल हैं।
चलिए अब हमारा जो सेकंड होगा वो होगा यूनाइटेड किंगडम। देखिए यूनाइटेड किंगडम में कुछ नहीं है, आप ये जो ग्रेट ब्रिटेन देख रहे हैं ना, इसमें आप नॉर्दर्न उत्तरी आयरलैंड जोड़ देते हैं, मतलब कि ग्रेट ब्रिटेन अब प्लस उत्तरी आयरलैंड को कहा, मिलाकर कहा जाता है यूनाइटेड किंगडम। यदि कोई बात है कि अगर कोई बात यूनाइटेड किंगडम से संबंधित है, इसका मतलब है कि उसमें कौन कौन से देश शामिल होंगे, उसमें ये तीन तो देश शामिल होंगे ही, उसमें उत्तरी आयरलैंड भी शामिल हो जाएगा। आयरलैंड का दो तरह से विभाजन हुआ है, ठीक है ना, उत्तरी आयरलैंड और दक्षिणी आयरलैंड। तो ग्रेट ब्रिटेन में, सॉरी यूनाइटेड किंगडम में ना केवल उत्तरी आयरलैंड शामिल है, दक्षिणी आयरलैंड एक स्वतंत्र देश के रूप में है जिसको हम लोग कहते हैं रिपब्लिक ऑफ आयरलैंड। चलिए, तो यूनाइटेड किंगडम में कुछ करना नहीं है, ग्रेट ब्रिटेन के जितने भी देश हैं अब प्लस उत्तरी आयरलैंड। चलिए, तो हम इसको कह सकते हैं ग्रेट ब्रिटेन, ग्रेट ब्रिटेन मतलब ऊपर के ये जो तीन देश हैं, अब प्लस आप ले लेते हैं उत्तरी आयरलैंड, उत्तरी आयरलैंड ये मिलकर होते हैं यूनाइटेड किंगडम होते हैं। चलिए इसके बाद हम लोग आते हैं सीआईएस। देखिए सीआईएस बहुत इंपॉर्टेंट है। सीआईएस रूस जब टूटा, सोवियत संघ, सॉरी जब सोवियत संघ जो पूर्व में पहले सोवियत संघ था उसका ब्रेकअप हो गया, टूट गया, तो 12 देश ने मिल करके सीआईएस का गठन किया 1991 में। पहले सीआईएस के बारे में जान लेते हैं, सीआईएस है क्या। तो ये सोवियत रूस से टूटे हुए, सोवियत संघ से टूटे हुए ये देशों का समूह है जिसमें कि टोटल संख्या 12 है और इसकी राजधानी जो है ना वह बेलारूस की राजधानी मिन्स्क में है, ठीक है। तो ये सीआईएस क्या है, तो 12 देशों का समूह है ना, 12 देशों का समूह है जो कि सोवियत रूस के टूटने से बने हैं, ठीक है ना। चलिए ये 12 देशों का समूह है। सीआईएस में कितने देश शामिल है, 12 देश शामिल है। चलिए, और इसका मुख्यालय कहाँ है, इसका जो हेडक्वार्टर है वह है मिन्स्क में, ठीक है ना। इसका जो हेडक्वार्टर है वह है मिन्स्क में, इसका हेडक्वार्टर मिन्स्क में है और मिन्स्क का है बेलारूस, बेलारूस की राजधानी मिन्स्क है। तो ये हमारा थर्ड, हमारा कंट्री का ग्रुप रहा, ठीक है ना। सीआईएस में वैसे 12 देश आते हैं जो कि पूर्व सोवियत संघ के टूटने से बने हैं। चलिए इसके बाद हम लोग आते हैं, नेक्स्ट हमारा है नंबर 4 में आते हैं स्कैंडिनेवियन। चलिए अब हमारा पॉइंट नंबर 4 में आते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए स्कैंडिनेवियन, आप इसको हिंदी में भी लिख सकते हैं, कैसे, स्कैंडिनेवियन। अब हमें देखना है कि स्कैंडिनेवियन कंट्रीज में कौन कौन से देश शामिल हैं। ये सारे पॉलिटिकल ग्रुप है Europe का, ठीक है ना। स्कैंडिनेवियन कंट्रीज में शामिल है होने वाले जो देश हैं वो डेन वो डेनमार्क, ठीक है ना। उसके बाद आपका है जो स्कैंडिनेवियन में है वो है आपका नॉर्वे, ठीक है ना, नॉर्वे। और जो तीसरा है ना वो है स्वीडन। ये जो तीन देश शामिल हैं स्कैंडिनेवियन कंट्रीज में। चलिए इसके बाद हम आते हैं नॉर्डिक, ठीक है ना। ये जो तीन देश हैं आपस में सांस्कृतिक तौर पर, हिस्टोरिकली और लिंग्विस्टिकली आपस में जुड़े हुए हैं, ठीक है ना। डेनमार्क, नॉर्वे और स्वीडन इसमें शामिल है। स्कैंडिनेवियन कंट्रीज में तीन देश शामिल है। कभी कभी इसमें आइसलैंड को ले लिया जाता है, है ना, लेकिन ये जो तीन देश आपको जरूर मिलेंगे स्कैंडिनेवियन कंट्रीज में, तीन देश आपको ये जरूर मिलेंगे। हालांकि कभी कभी आइसलैंड को भी शामिल कर लिया जाता है। चलिए अब हम आते हैं नॉर्डिक, है ना, ये इसको कहते हैं नॉर्डिक स्टेट्स या नॉर्डिक कंट्रीज, ठीक है ना। नॉर्डिक कंट्रीज में अब हमें देखना है कि नॉर्डिक कंट्रीज में कौन कौन से देश शामिल है। तो इसमें ये जो तीन देश हैं, जो स्कैंडिनेवियन में जो तीन देश हैं वो, और प्लस आइलैंड और फिनलैंड, ये मिलाकर के ना नॉर्डिक कंट्रीज कहलाते हैं, ठीक है ना। इसमें पांच देश आ जाएंगे, एक आ जाएगा डेनमार्क, फिर हमारा आ जाएगा नॉर्वे, फिर हो जाएगा स्वीडन, इसके बाद आपके इसमें शामिल हो जाएंगे आइसलैंड, ठीक है ना। चलिए, और इसके बाद इसमें शामिल हो जाएंगे फिनलैंड। ओके, तो इसमें ये पांच देश शामिल हैं नॉर्डिक कंट्रीज में, है ना। देखिए ये जो आपस में जुड़े हुए हैं किस तौर पर, तो हम कह सकते हैं सांस्कृतिक तौर पर, भाषा के तौर पर, भाषाई आधार पर ये जुड़े हुए हैं आपस में, ठीक है ना। ये जो तीन देश हैं डेनमार्क, नॉर्वे और स्वीडन, इनको स्कैंडिनेवियन इसलिए कहा गया है क्योंकि इनकी संस्कृति, इनकी भाषा लगभग सेम है। अच्छा, ये जो पांच देश आप जो देख रहे हैं ये आपस में किस आधार पर जुड़े हैं, तो आर्थिक आधार पर जुड़े हैं और इसलिए इनको नॉर्डिक कंट्रीज कहा गया है, ठीक है ना। इन ये किस आधार पर जुड़े, तो इकोनॉमिक फैक्टर्स, मतलब इकोनॉमिक फैक्टर इनको जोड़ के रखा है। आप सीधी सी बात आप ऐसे समझे, इकोनॉमिक फैक्टर के आधार पर ये आपस में जुड़े हुए हैं और ये कहलाते हैं नॉर्डिक कंट्रीज कहलाते हैं। चलिए इसके बाद हम आते हैं पॉइंट नंबर सिक्स में। पॉइंट नंबर सिक्स में हमारा जो इंपॉर्टेंट है वो है बेनेलेक्स। देखते हैं बेनेलेक्स है ना, किस कंट्री को बेनेलेक्स कहा जाता है, बेनेलेक्स में कौन कंट्री शामिल है, या इसको कहते हैं ना लो कंट्रीज भी कहते हैं ना, निम्न देश। इसको निम्न देश इसलिए कहते हैं क्योंकि इनका जो पोजीशन है ना वो समुद्र लेवल से नीचे में है। बेनेलेक्स में कौन कौन से देश शामिल हैं, या इसको कहते हैं ना लो कंट्रीज, यानी कि निम्न निम्न देश। निम्न देश उनको इसलिए कहा गया है कि उनकी जो ऊंचाई है ना वो समुद्र तल से नीचे में है, इसलिए उनको लो कंट्रीज के तौर पर रखा गया है। अब इसमें कौन कौन से देश शामिल है, तो देखिए बी से बी से हो गया बेल्जियम, एन ई से हो गया नीदरलैंड और एल ई एक्स से हो गया लग्जमबर्ग। इसको याद रखना बहुत आसान है। बेनेलक्स कंट्रीज कौन कौन से हैं, तो इसमें आते हैं आपका बेल्जियम, सबसे पहले हम उठाते हैं बेल्जियम। चलिए इसके बाद इसमें आपको एन ई से मिलेगा नीदरलैंड, इसको थोड़ा सा समझा जाए, आपको नीदरलैंड मिलेगा और इसके बाद ये लग्जमबर्ग आपको मिलेंगे, लेग्जम है ना बर्ग, ये आपको ये तीन देश इसमें शामिल हैं। इनको लो कंट्रीज भी कहा जाता है। लो कंट्रीज इसलिए कहा जाता है क्योंकि इनकी जो ऊंचाई है ना वो समुद्र तल से नीचे में है। ये जो तीसरा कंट्री है इसको हम लोग पढ़ेंगे लग्जमबर्ग। चलिए ये हमारा पॉइंट नंबर सिक्स रहा। अब इसके बाद आते पॉइंट नंबर सेवन की ओर। पॉइंट नंबर सेवन की आते, चलिए कॉकेसस है ना, कॉकेकस ये कंट्रीज। चलिए देखते हैं कि ये भाई कौन से देश है, कॉकेसस देश, ठीक है ना। कॉकेसस देश में कौन कौन से देश आते हैं? देखिए कॉकेसस एक्चुअली पहाड़ का नाम है। ये पहाड़ चार देशों में फैला हुआ है और जिन चार देशों में फैला हुआ है उनको कहा गया है कॉकेसस कंट्रीज कहा गया है। कॉकेसस एक्चुअली एक पहाड़ का नाम है जो कि Europe में है, ठीक है ना। इसका विस्तार एक चार देशों में है और जिन चार देशों में है इनको सामूहिक तौर पर कहा गया है कॉकेकस कंट्री, ठीक है। अब देखते हैं कि कॉकेकस कंट्री में कौन कौन से देश आते हैं। चलिए इसमें आते हैं जॉर्जिया, इसमें कौन कौन सा देश आता है, जॉर्जिया, आर्मेनिया, चलिए इसके बाद आता है अजरबैजान और इसके बाद रूस का जो दक्षिणी भाग है, है ना, है ना, साउथ पार्ट ऑफ रसा, या आप इसको रूस समझ सकते हैं, रूस का दक्षिणी भाग इसमें शामिल है, ठीक है ना, रूस का दक्षिणी भाग इसमें शामिल है। इसको कहा गया है कॉकेकस कंट्रीज कहा गया है। चलिए कॉकेकस एक्चुअली पहाड़ का नाम है, ये पर्वत का नाम है और ये चार देशों में इनका फैलाव है। चलिए नंबर हम आते हैं ग्रुप ऑफ कंट्रीज में आते हैं बाल्टिक कंट्रीज। अक्सर आप सुनेंगे बाल्टिक देश, ये सब अगर आप न्यूज़पेपर पढ़ेंगे ना, अगर इसमें वर्ल्ड का न्यूज़पेपर पढ़ेंगे तो आपको ये सारे शब्द मिलने वाले हैं। बाल्टिक कंट्रीज में देखते हैं कि कौन कौन से कंट्रीज आते हैं, ठीक है ना। चलिए इसमें आता है एस्टोनिया, इसमें आता है एस्टोनिया, लिथुआनिया, चलिए ये सब देश का नाम है लिथुआनिया, अक्सर ये सब न्यूज में बने रहते हैं, तथा लताविया, तथा लताविया, ये आते हैं सर बाल्टिक कंट्रीज में। चलिए अब हम आते हैं बाल्कन स्टेट्स, ये हमारा ग्रुप नंबर नाइन है। बाल्कन स्टेट्स में कौन कौन से स्टेट्स आते हैं, बाल्कन स्टेट्स में कौन कौन से स्टेट्स को बाल्कन स्टेट्स में रखा गया है, तो इसमें आता है हंगरी, बाल्कन देश में कौन कौन से आते हैं, हंगरी, रोमानिया, ठीक है ना। चलिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट ये सेशन है आपके लिए। समझिए कि ये सारे जो पॉलिटिकल जो ग्रुप्स हैं, इससे सवाल आपको आना ही आना है। अब ये पूछ देगा कि यूनाइटेड किंगडम में कौन सा शामिल नहीं है। आपका ऑप्शन ए में रहेगा इंग्लैंड, ऑप्शन बी में रहेगा दक्षिणी आयरलैंड, ऑप्शन सी में रहेगा वेल्स। तो आपको ये समझना होगा कि इसमें तो उत्तरी आयरलैंड है, दक्षिणी आयरलैंड तो शामिल है ही नहीं। तो इसका मतलब है कि आपको चूज कर, चूज करके आपको आंसर खोजना होगा और वो आंसर होगा वो दक्षिणी आयरलैंड। तो ये सारी जो चीजें हैं, ये पॉलिटिकल डिवीजन जो Europe के बारे में बात हो रहा है, एग्जामिनेशन दृष्टिकोण से बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए हम लोग बात कर रहे थे बाल्कन स्टेट्स के बारे में। बाल्कन स्टेट्स में कौन कौन से कंट्रीज आते हैं? तो इसमें आता है हंगरी, रोमानिया, बुल्गारिया, ठीक है ना। चलिए, और इसके बाद आता है आपका ग्रीस, यूनान, ठीक है ना। ये चार देश ये बाल्कन स्टेट्स कहलाते हैं, क्योंकि बाल्कन पर्वत है ना, क्योंकि इन देशों में कौन से, जैसे कि मैंने कहा कि कॉकेसस, कॉकेकस कंट्री किस कंट्री को आप कहते हैं जिसमें कॉकेकस पहाड़ का फैलाव हो। तो बाल्कन स्टेट्स इनको क्यों कहा गया? क्योंकि बाल्कन पर्वत यहाँ पर मौजूद है, इन चार देशों में बाल्कन पर्वत मौजूद है। इसका नाम है वो देश हंगरी है, रोमानिया है, बुल्गारिया है और यूनान है। ये जो चार देश हैं ये बाल्कन स्टेट्स बनाते हैं। चलिए अब हम आते हैं आइबेरियन प्रायद्वीप, नंबर हमारा नंबर टेन में है। आइबेरियन प्रायद्वीप में कौन कौन से देश शामिल हैं? चलिए तो इसको थोड़ा सा देखते हैं। आइबेरियन प्रायद्वीप में कौन कौन से देश शामिल हैं? तो इसमें जो देश शामिल है उसका नाम है स्पेन एवं पुर्तगाल। तो बच्चों ये बहुत इंपॉर्टेंट ये पॉलिटिकल डिवीजन है आपके एग्जामिनेशन दृष्टिकोण से। चलिए अब हम थोड़ा सा Europe के बारे में देखेंगे कि किसको क्या उपनाम दिया गया है। उपनाम वाला भी सवाल जरूर और जरूर आपको देखने को मिलेगा। किस देश को कहा गया है मध्यरात्रि सूर्य का देश, ठीक है ना। किस देश को कहा गया है सास, किस नगर को कहा गया है शाश्वत नगर, किस देश को कहा गया हजारों झीलों का देश। तो ये सारी बातें, ठीक है ना, ये सब बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जामिनेशन दृष्टिकोण से। हम लोग किस केवल उसी सब रिक्वेंट को देखेंगे जिसका संबंध Europe से है। चलिए पॉइंट नंबर इलेवन, अब हमारा जो पॉइंट नंबर इलेवन होगा इसमें हम लोग देखेंगे कि किसको क्या कहते हैं, ठीक है ना। चलिए अब हम आते हैं प्रायद्वीपों का प्रायद्वीप। हमारा अगला है प्रायद्वीपों का प्रायद्वीप। ये भाई किसको कहते हैं प्रायद्वीपों का प्रायद्वीप? तो Europe को कहते हैं, ठीक है ना। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न होगा कि किस महादेश को प्रायद्वीपों का प्रायद्वीप कहा जाता है, तो वो है कॉन्टिनेंट Europe. चलिए हजार झीलों का देश, हजारों झीलों का देश, सॉरी हजारों झीलों का देश। चलिए इसको कहते हैं फिनलैंड को कहते हैं हजार हजारों झीलों का देश, यह आपका फिनलैंड है। मध्यरात्रि सूर्य का देश, हालांकि यह सूर्य निकलता नहीं लेकिन आभास होता है, ठीक है ना। चलिए मध्यरात्रि सूर्य का देश आपका हो गया नॉर्वे, ठीक है ना। चलिए इसके बाद आते हैं क्वीन ऑफ रानी, queen of Adriatic, queen of Adriatic है ना, एड्रियाटिक है ना, क्वीन ऑफ एड्रियाटिक किसको कहते हैं? तो वेनिस, ये शहर है है ना इटली में, ये वेनिस जो शहर है वो इटली में है। चलिए हम लोग बात को हम लोग आगे लेके चलते हैं। तो हमारा आता है एमराल्ड आइलैंड, है ना, पन्ना द्वीप इसको कहते हैं एमराल्ड, है ना। अब हमारा है एमराल्ड आइलैंड और इसको हम कहते हैं अगर हिंदी में कहते तो पन्ना द्वीप, है ना। किसको कहते हैं एमराल्ड आइलैंड? तो यह है आयरलैंड, जिसको नाम दिया गया है एमराल्ड आइलैंड के नाम से दिया गया है। चलिए पांच सागरों का पतन, है ना, पोर्ट ऑफ फाइव सीज। चलिए पांच सागरों का पतन किसको कहा गया है? तो ये है सर आपका मास्को, है ना, इसको पांच सागरों का पतन के नाम से देखा गया है। फैशन नगरी, है ना, किस शहर को कहा गया फैशन नगरी? बहुत इंपॉर्टेंट बात है, यह फैशन नगरी कहा गया है पेरिस को। चलिए फैशन नगरी कहा गया है पेरिस को। ग्रेनाइट सिटी किसको कहा गया है? एबरडीन, है ना, इस नाम है इसका ग्रेनाइट सिटी, नाम है इसका ग्रेनाइट सिटी। ग्रेनाइट सिटी किसको कहा गया है? एबरडीन, है ना। ये कहां पर है भाई? चलिए एबरडीन जो है ना स्कॉटलैंड में है। एबरडीन जो है ना, ये सभी बहुत इंपॉर्टेंट है, शहर और देश मैच करने को दे देता है। ग्लासगो कहां पर है, है ना, एबरडीन कहां पर है, ये ऐसे ऐसे देश का नाम, शहर का नाम देता है ना, जो कि हम लोग ज्यादा नहीं सुनते। लंदन को तो हम लोग रोज सुनते हैं, मास्को भी रोज सुनते हैं, तो इनका जो पूछने का चांस होता है वो कम होता है। और वैसे शहर जिसका, जिसके बारे में हम ज्यादा जानकारी नहीं मिल लेते हैं या जिसको हम ज्यादा सीरियसली नहीं देखते हैं ना एग्जामिनेशन में, वही सवाल आते हैं। फिर वो शहर दे देगा, देश दे देगा, शहर दे देगा, नदी दे देगा, आपको ये सब मैच करने होते हैं। ज्यादातर सवाल ऐसे ही होते हैं। चलिए तो ग्रेनाइट सिटी किसको कहा गया? एबरडीन को कहा गया है। शाश्वत नगर, है ना, जिसको कहते हैं इटर्नल सिटी, शाश्वत नगर का संज्ञा किसको दिया गया है? चलिए यह है शाश्वत नगर और ये कहा गया है रोम को, रोम को कहा गया शाश्वत नगर। एक और देख लेते हैं, Europe के खेल का मैदान, प्ले ग्राउंड ऑफ Europe. चलिए अब हमारा है Europe के खेल का मैदान, तो ये कहा गया है, है ना, स्विट्जरलैंड को, ये कहा गया है स्विट्जरलैंड को। चलिए, तो हमारा ये जो पॉइंट रहा, हमारा पॉइंट 11 रहा। पॉइंट 12 में हम लोग आते हैं। अब कुछ देखते हैं Europe से संबंधित नदी, झील, पहाड़ के बारे में पहले हम लोग ये सब चीज देखते हैं, ठीक है ना, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट होंगे। चलिए, Europe का सबसे लंबी नदी, अब हमारा अगला है Europe की सबसे लंबी नदी कौन है भाई? लंबी नदी है यह है वोल्गा, है ना, यह है वोल्गा जो कि रूस में बहती है। चलिए अब हम आते हैं Europe की सबसे व्यस्त नदी, Europe की ही नहीं वो दुनिया के सबसे व्यस्त नदियों में से एक है राइन नदी, ठीक है ना। Europe ही नहीं है ना, वो आप ऐसे समझिए विश्व की सबसे व्यस्त नदी, ट्रेडिंग के हिसाब से सबसे व्यस्त नदी तो वह है राइन नदी, जो कि बहती है जर्मनी में, जो कि बहती है जर्मनी में। चलिए अब हमें देखते हैं कि एक ऐसी नदी, Europe की एकमात्र नदी जिसका प्रवाह पूरब की तरफ हो, जिसका प्रवाह पूरब की तरफ हो, है ना, ईस्ट फ्लोइंग उसको आप रिवर कहिए, ठीक है ना। चलिए Europe की एकमात्र, Europe की एकमात्र एकमात्र ईस्ट फ्लोइंग यानी कि पूरब, है ना, पूर्व दिशा में बहने वाली नदी, पूर्व दिशा में बहने वाली नदी कौन है भाई? डेन्यूब, और वह नदी है डेन्यूब। देखिए डेन्यूब के बारे में एक और इंपॉर्टेंट बात है क्या है कि डेन्यूब सर्वाधिक नौ देशों से ये पास होने वाला नदी है, दुनिया का एकमात्र नदी है जो कि मैक्सिमम नंबर ऑफ कंट्री से ये पास होता है, है ना। तो वह है डेन्यूब। डेन्यूब जो है ना नौ देशों से पास होने वाला, तो ये दुनिया का सर्वाधिक देशों से पास होने वाला नदी है। चलिए विश्व के विश्व के सर्वाधिक देशों से गुजरने वाली नदी, देशों से गुजरने वाली नदी भाई कौन है? तो वह है डेन्यूब, वह है डेन्यूब। और ये जो नदी है ना ये सर नौ देशों से ये गुजरती है डेन्यूब नदी, ठीक है ना। ये नदी से रिलेटेड इंपॉर्टेंट बातें हैं। चलिए अब हम आते हैं थोड़ा सा पहाड़ को भी देख लेते हैं, पहाड़ से रिलेटेड है ना। Europe का सबसे ऊंची चोटी है ना, Europe की सबसे ऊंची चोटी देख लेते हैं। पॉइंट नंबर आते हैं थर्टीन में, Europe की सबसे ऊंची चोटी, ठीक है ना, Europe की सबसे जो ऊंची चोटी का नाम है वह है माउंट एल्ब्रुस, ठीक है ना, वह है माउंट है ना एल्ब्रुस, माउंट एल्ब्रुस है, ठीक है ना, माउंट एल्ब्रुस है ये, सॉरी साफ लिख देते हैं, वह है माउंट एल्ब्रुस, माउंट एल्ब्रुस, ठीक है ना। चलिए, और ये किस पहाड़ के अंदर है ये चोटी? तो ये कॉकेकस है ना, ये कॉकेकस पर्वत का ये चोटी है, ठीक है ना, जो कि Europe की सबसे ऊंची चोटी है। चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। माउंट ब्लैंक, देखिए माउंट ब्लैंक या आल्प्स पर्वत, आल्प्स पर्वत समझिए कि Europe का एक फेमस पर्वत है। कॉकेकस तो हम लोग पढ़ ही रहे हैं, आल्प्स पर्वत भी Europe के एक फेमस पर्वत में से एक है और इसकी जो सबसे ऊंची चोटी है उसका नाम है माउंट ब्लैंक, ठीक है ना। चलिए आल्प्स, आल्प्स की, आल्प्स की सबसे ऊंची चोटी, सबसे ऊंची चोटी का नाम है, ठीक है ना, और वह है माउंट ब्लैंक, वह है माउंट ब्लैंक। चलिए अब हम आते हैं नंबर 15 में। देखिए मैटरहॉर्न एक बहुत ही खूबसूरत, दुनिया के सबसे खूबसूरत चोटियों में से एक है मैटरहॉर्न, जो कि स्विट्जरलैंड में स्थित है। ये किस पर्वत की ए, मतलब कि एक चोटी है? तो ये आल्प्स पर्वत की एक चोटी है, ठीक है ना। चलिए मैटरहॉर्न नाम क्या है चोटी का? मैटर, मैटरहॉर्न, ठीक है ना, विश्व के, विश्व के सबसे सुंदर चोटियों में से एक, सुंदर चोटियों में से एक, ठीक है ना। चलिए कहां पर स्थित है भाई? स्विट्जरलैंड में स्थित है, स्विट्जरलैंड में स्थित है। चलिए बहुत सी इंपॉर्टेंट बातें हैं, ये सारी बातें आपके एग्जामिनेशन दृष्टिकोण से आ, काफी महत्वपूर्ण होंगे, ठीक है ना। एग्जामिनेशन दृष्टिकोण से ये सारी बातें काफी इंपॉर्टेंट होंगी। चलिए हम लोग बात को हम लोग आगे लेके चलते हैं, पॉइंट नंबर 16। चलिए अब हम लोग देखते हैं कि आल्प्स पर्वत की सबसे जो ऊंची चोटी है वो तो मोंट ब्लैंक है, और माउंट हॉर्न भी जो है ना ये आल्प्स पर्वत की एक दूसरी चोटी है, ठीक है ना, और जो कि बहुत इंपॉर्टेंट ये चोटी है अपनी खूबसूरती को लेकर के। देखिए नार, अब हम एक और बात यहाँ पर बात करना चाहते हैं कि Europe के मीठे पानी का सबसे बड़ा झील कौन है? तो वह लडोगा झील, ठीक है ना, जो कि रूस में बहती है। चलिए एक इंपॉर्टेंट वन लाइनर क्या है, Europe का, Europe के मीठे पानी का, मीठे पानी का सबसे बड़ा झील, सबसे बड़ा झील कौन है भाई? तो ये है आपका लडोगा, ठीक है ना। झील जो है ये रूस में है, बहता है, ठीक है ना। ये लडोगा झील ये Europe का सबसे बड़ा झील है। चलिए नॉर्वे का देखिए, Europe का एक देश है नॉर्वे, ठीक है ना, जहां पर फियोर्ड संरचना पाई जाती है। इसका जो कोस्ट लाइन है ना वह फियोर्ड संरचना युक्त है। फियोर्ड संरचना क्या है? तो हिमानी द्वारा बना हुआ एक खाई को हम लोग फियोर्ड कहते हैं। नॉर्वे प्रसिद्ध है अपने फियोर्ड संरचना के लिए। बस आप एग्जामिनेशन दृष्टिकोण से सिर्फ इतना बात जानिए, ठीक है ना। नॉर्वे, नॉर्वे का तट, नॉर्वे का तट, ठीक है ना, फियोर्ड के लिए, फियोर्ड के लिए है ना प्रसिद्ध है, ठीक है ना, फियोर्ड के लिए प्रसिद्ध। अब चलिए फियोर्ड क्या है भाई, तो फियोर्ड हिमानियों द्वारा, बर्फ द्वारा, आप ऐसा समझे, फियोर्ड हिमानियों द्वारा, ठीक है ना, फियोर्ड हिमानियों द्वारा निर्मित गहरी घाटी है, निर्मित गहरी घाटियां है, इसको फियोर्ड कहते हैं। चलिए चलिए अब हम ये देखते हैं कि कौन सा पहाड़ Europe के किस देश में स्थित है, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। नंबर 18 में आते हैं, कौन सा पहाड़, कौन सा पठार Europe के किस देश में स्थित है। चलिए आते हैं सेंट्रल मैसिफ पठार, सेंट्रल नाम है इसका, सेंट्रल मैसिफ, सेंट्रल मैसिफ पठार, ठीक है ना, ये किस देश में स्थित है भाई, तो यह फ्रांस में स्थित है। चलिए इसके बाद मेसेटा का पठार, आगे देखते हैं मेसेटा का पठार ये कहां पर स्थित है, तो ये स्पेन और पुर्तगाल के बीच स्थित है, ठीक है ना, स्पेन एवं पुर्तगाल में स्थित है मेसेटा का पठार। चलिए इसके बाद आते हैं माउंट एटना, हमारा अगला है ना माउंट एटना, बहुत इंपॉर्टेंट है। माउंट एटना कहां पर है, तो ये इटली में है। बस द्वीप वगैरह जानने की जरूरत नहीं, बस ये जान लीजिए कि माउंट एटना एक ज्वालामुखी है, ज्वालामुखी पर्वत है और जो कि इटली में स्थित है। चलिए इसके बाद आते हैं माउंट विसुवियस, अगला है माउंट विसुवियस। चलिए ये भी कहां पर है, ये, ये भी ये इटली में है। फिर एक और आता है माउंट है ना स्ट्रोम्बोली, फिर एक आता है माउंट स्ट्रोम्बोली, और ये भी कहां पर है, ये भी इटली में है। चलिए इसके बाद आता है माउंट विसुवियस। देखिए तीन यहाँ पर माउंट इंपॉर्टेंट है, माउंट एटना, माउंट विसुवियस और माउंट स्ट्रोम्बोली, ये तीनों के तीनों जो है ना इटली में स्थित है। चलिए यूराल पर्वत देखते हैं कि यूराल पर्वत कहां पर स्थित है। यूराल पर्वत जो है ना वो रूस में स्थित है। चलिए बहुत इंपॉर्टेंट और कई बार एग्जाम्स में आया है ब्लैक फॉरेस्ट। ये ब्लैक फॉरेस्ट जंगल मत समझिएगा, ये पहाड़ का नाम है। और एक पहाड़ और है हॉर्ज, है ना, ये दोनों के दोनों जो है ना ये जर्मनी में स्थित है, ये जर्मनी में स्थित है। चलिए तो बच्चों ये हमारा रहा कि कौन सा पठार, कौन सा पहाड़ कहां पर स्थित है। थोड़ा मैदान देख लेते हैं। देखिए यूक्रेन में जो घास का मैदान होता है, पॉइंट नंबर 19 में अभी हम लोग हैं, ठीक है ना। यूक्रेन में जो घास का मैदान है, ठीक है ना, इसको कहते हैं स्टेपीज, है ना। यूक्रेन के, यूक्रेन के घास का मैदान को क्या कहते हैं, स्टेपीज। चलिए कभी कभी ये रूस भी डाल देगा तो रूस और यूक्रेन एक साथ नहीं रहेगा, ठीक है ना। इसका विस्तार यूक्रेन, चूंकि यूक्रेन और रूस एकदम पड़ोसी देश है ना, तो यूक्रेन के घास का मैदान को स्टेपीज कहते हैं। कभी कभी आपको रूस दे देगा तो आंसर आपको रूस हो जाएगा, स्टेपीज कहते हैं। चलिए पुस्ताज जो है ना वो हंगरी, आप ऐसे समझिए जो हंगरी का जो घास का मैदान है ना इसको पुस्ताज कहते हैं, ठीक है ना। हंगरी का जो घास का मैदान है ना उसको पुस्ताज कहते हैं। चलिए बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए हमारा अगला जो है हंगरी के घास के मैदान को क्या कहते हैं, हंगरी के घास के मैदान को कहते हैं पुस्ताज।
चलिए अब हम आते हैं पॉइंट नंबर 21 में। पॉइंट नंबर 21 में हम देखेंगे कि कौन सा चीज है ना Europe के किस भागों को जोड़ता है या किस भाग को अलग करता है। बहुत इंपॉर्टेंट बात है ये, अभी हम लोग जो करने जा रहे हैं ना ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। अभी हम लोग क्या देखेंगे, अभी हम लोग ये देखेंगे कौन सा नदी, कौन सा रेखा, कौन सा नहर किसको जोड़ता है, किसको अलग करता है। सबसे पहले आते हैं जो कि एग्जामिनेशन दृष्टिकोण से बहुत इंपॉर्टेंट है, इंग्लिश चैनल। आप लोगों ने कई बार सुना होगा इंग्लिश चैनल, इंग्लिश चैनल, ठीक है ना। चलिए अब हम आते हैं इंग्लिश चैनल, भाई ये किसको अलग करता है? इंग्लिश चैनल देखिए यूनाइटेड किंगडम, आप ऐसा समझिए, कभी कभी यूनाइटेड किंगडम नहीं देगा, इंग्लैंड दे देगा, ठीक है ना। कभी कभी आवश्यक नहीं कि यूनाइटेड किंगडम ही दे, कभी कभी इंग्लैंड भी दे देगा। तो यूनाइटेड किंगडम को, ठीक है ना, ये यूनाइटेड किंगडम को किससे अलग करता है? तो ये यूनाइटेड किंगडम को फ्रांस से अलग करता है। थोड़ा ध्यान दिया जाए, मैं आपको क्या पढ़ा रहा हूं। चलिए इंग्लिश चैनल ये किन दो देशों को अलग करता है? यूनाइटेड किंगडम और ये फ्रांस को अलग करता है। कभी कभी यूनाइटेड किंगडम नहीं दे करके आपको वहां पर इंग्लैंड भी मिल जाएगा। इंग्लैंड और फ्रांस को अलग करने वाला जो चैनल है उसका नाम है इंग्लिश चैनल। चलिए इसके बाद एक है डोवर, थोड़ा ध्यान दिया जाए। अब हमारा अगला है डोवर जल संधि। देखते हैं डोवर जल संधि किसको अलग करता है, है ना। ये दो तरह का ये जल संधि है, ये भी अलग करता है इंग्लैंड और फ्रांस को, जिसको हम ग्रेट ब्रिटेन भी कह सकते हैं। सामूहिक तौर पर हम इसको ग्रेट ब्रिटेन भी कह सकते हैं। तो ये जो डोवर जल संधि है किसको अलग करता है, है ना, जल संधि मतलब स्ट्रेट, है ना, ये किसको अलग करता है? तो ग्रेट ब्रिटेन को फ्रांस से अलग करता है। चलिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके बाद आता है जूरा पर्वत, ये बहुत इंपॉर्टेंट है ये सारी बातें। चलिए जूरा पर्वत किसको अलग करता है, किन दो देशों के बीच ये सीमा रेखा बनाता है भाई? तो फ्रांस को ये स्विट्जरलैंड से अलग करता है, ठीक है ना। ये पहाड़ जो है ना फ्रांस को स्विट्जरलैंड से अलग करता है, पहाड़ का नाम है जूरा पर्वत। तो ये फ्रांस को, ठीक है ना, ये अलग करता है किससे? स्विट्जरलैंड से, स्विट्जरलैंड से अलग करता है। चलिए नाम है इसका जूरा पर्वत। चलिए इसके बाद है वास्चेज, बहुत इंपॉर्टेंट ये है वासजेस पर्वत, है ना। ये सब पर्वत है किन दो देशों को अलग करते हैं भाई? तो वासजेस पर्वत ना जर्मनी और फ्रांस को अलग करता है। फ्रांस को आप ऐसे कह सकते हैं, फ्रांस को जर्मनी से अलग करता है, जर्मनी से अलग करता है, ठीक है ना, जिसका नाम है वास्चेज पर्वत। आते हैं हम लोग बात को आगे बढ़ाते हैं। देखिए ओडर नदी, अब नदी भी दो देशों के बीच सीमा रेखा बना सकती है, नहीं ओडर जो नदी है ये भाई किन दो देशों के बीच का सीमा रेखा बनाती है? तो पोलैंड, आप ऐसा समझिए पोलैंड एवं जर्मनी, पोलैंड एवं जर्मनी की सीमा रेखा बनाती है, ठीक है ना, नाम है उसका ओडर नदी, सीमा रेखा बनाती है। चलिए एक है राइन नदी। अब राइन, जैसे कि मैं अभी बात किया हूं कि ये जर्मनी में बहती है, राइन किन दो देशों के बीच ये बहने वाली नदी है भाई? तो फ्रांस और जर्मनी की सीमा बनाती है ये, फ्रांस एवं जर्मनी की सीमा बनाती है, की सीमा बनाती है, ठीक है ना। चलिए यह हमारा है राइन नदी। चलिए अब हम लोग देखते हैं किल नहर। ये किल नहर कहां पर, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है। ये किल नहर कहां पर है भाई? तो किल नहर जर्मनी में है, ठीक है ना। ये किसको, ये किसको जोड़ती है? ये बाल्टिक सागर को, ठीक है ना। ये बाल्टिक सागर को, ये जो किल नहर किसको जोड़ती है? तो बाल्टिक सागर को, ठीक है ना, उत्तरी सागर से जोड़ती है, नॉर्थ सी से, है ना, उत्तरी सागर से जोड़ती है। चलिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए किल नहर के बाद आते हैं गोटा नहर। एक नहर का नाम है, नाम है उसका गोटा नहर। ये भाई किस देश में ये नहर है? तो ये स्वीडन में है। ये नहर जो स्वीडन में है, ये क्या इसको किसको जोड़ता है? तो ये वैटर्न एक झील है, थोड़ा ध्यान दिया जाए, वैटर्न झील है ना, वैटर्न झील को है ना बाल्टिक सागर से जोड़ता है, वो बाल्टिक सी, ठीक है ना, जैसे कि यहाँ पर बाल्टिक सागर लिखा हुआ है, बाल्टिक सी से जोड़ता है, नाम है इसका गोटा नहर। चलिए जो स्वीडन में बहता है। ये सारे बहुत इंपॉर्टेंट पहाड़ हैं, नदी हैं, ठीक है ना, नहर हैं, जो कि दो चीजों को लिंक करने का काम करते हैं। कुछ सीमा रेखा भी हम लोग देख लेते हैं। सीमा रेखा से अक्सर सवाल पूछता है कि ये सीमा रेखा कौन दो देशों के बीच में है। चलिए यह हमारा पॉइंट नंबर जो था वो अभी तक हम लोग 22 में थे, 23, अब हम लोग आते हैं 23, पॉइंट नंबर 23। चलिए मैजिनो रेखा, अब हम थोड़ा सा रेखा के बारे में देख लेते हैं, किन देशों को जोड़ने वाला ये रेखा होती है। मैजिनो रेखा ये जोड़ती है फ्रांस और जर्मनी को, ये जोड़ती है फ्रांस और जर्मनी को, नाम है मैजिनो रेखा। फिर है मैगिनोट रेखा, आपका अगला है, इसको कहते हैं मैगिनोट रेखा, ठीक है ना। चलिए ये मैगिनोट रेखा किसको जोड़ता है? तो ये भी जोड़ता है फ्रांस और जर्मनी को। इसके बाद है सीज फ्राइड रेखा, ये सब इंपॉर्टेंट ये बातें हैं, ठीक है ना, सीज फ्राइड रेखा। चलिए ये जोड़ता है किसको? तो ये भी जोड़ता है फ्रांस और जर्मनी को जोड़ता है। चलिए आप आते हैं, मतलब आप ऐसे समझिए कि दो देशों के बीच जो रेखाएं हो है ना, कि फ्रांस और जर्मनी के बीच की रेखा मैजिनो रेखा, और मैगिनोट किन दो देशों के बीच की रेखा है तो फ्रांस और जर्मनी, सीज फ्राइड किन दो देशों के बीच की रेखा है तो फ्रांस और जर्मनी। तो आपको इस तरह से पढ़ाई करना है। चलिए इसके बाद हम आते हैं ऑर्डर नीसे, है ना। इसके बाद एक और रेखा का नाम है, इसका नाम है ऑर्डर नीसे रेखा, ठीक है ना, ऑर्डर नीसे रेखा जिसको हिंडनबर्ग रेखा भी कहते हैं, इसका एक और नाम है हिंडनबर्ग रेखा, ठीक है ना। चलिए अब ये किसको जोड़ता है भाई? तो ये पोलैंड और जर्मनी को ये जोड़ता है, ठीक है ना, पोलैंड एवं जर्मनी को ये कनेक्ट करता है, या हम ऐसे कहें कि जर्मनी और पोलैंड के बीच कौन सा रेखा खींचा गया है? तो ऑर्डर नीसे रेखा।
तो ये सारी बातें इंपॉर्टेंट है। चलिए अब हम लोग देखेंगे क्या, ये तो बात हो गई। अब हम लोग देखेंगे क्या कि Europe का कौन सा स्थल किस लिए प्रसिद्ध है, उनके प्रसिद्धि का कारण क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट ये बात होंगी। अब हम लोग देखने जाएंगे कि Europe का कौन सा स्थल अपने किस चीज के लिए मशहूर है। चलिए नीदरलैंड बहुत इंपॉर्टेंट, यहीं से स्टार्ट करते हैं। नीदरलैंड, इसका पुराना नाम क्या है? नीदरलैंड का पुराना नाम है हॉलैंड। थोड़ा ध्यान दिया जाए, इसका जो ओल्ड नेम है, नीदरलैंड का जो ओल्ड नेम है ये हॉलैंड है। हॉलैंड का नया नाम नीदरलैंड। आइए चलिए, ये नीदरलैंड किसके लिए है सर? ट्यूलिप। ट्यूलिप एक पुष्प का नाम है, एक फूल का नाम है। ट्यूलिप के लिए वर्ल्ड फेमस है। अब हम लोग देखेंगे कौन सा जगह किस लिए फेमस है। तो ट्यूलिप, नीदरलैंड अपने ट्यूलिप पुष्प के लिए है ना विश्व विख्यात है, आप ऐसे समझे। चलिए इसके बाद आते हैं बेल्जियम। इसके बाद आते हैं बेल्जियम किस लिए प्रसिद्ध है? तो गुलाब के लिए। ये गुलाब जो फूल है ना, इसके लिए विश्व प्रसिद्ध है बेल्जियम, है ना। अब हमें ये देखना है कि कौन सा जगह किस लिए प्रसिद्ध है। तो बेल्जियम जो है ना, ये गुलाब के लिए विश्व प्रसिद्ध है। चलिए इसके बाद हम आते हैं जर्मनी। जर्मनी भाई किस लिए देखिए, पिग आयरन, पिग आयरन है ना, पिग आयरन के लिए, पिग आयरन के लिए ये वर्ल्ड फेमस है, आप ऐसे समझिए। इसके बाद आते हैं फ्रांस। ये भाई किस लिए फेमस है? तो फ्रांस देश के रूप में शैंपेन, शैंपेन जो शराब बनता है, शैंपेन जो शराब आप खिलाड़ियों को देखते पीते हुए, ये शैंपेन के लिए फ्रांस जो है ना ये वर्ल्ड फेमस है। चलिए यूक्रेन, यूक्रेन भाई क्या क्यों फेमस है? यूक्रेन किस चीज के लिए फेमस है? तो गेहूं की खेती व्यापक तौर पर होती है यूक्रेन में, गेहूं की खेती के लिए वर्ल्ड फेमस है। और इस कारण से यूक्रेन को क्या कहा गया? इसको कहा गया है, इसको कहा गया है विश्व का है ना अनाज का डलिया, इसको कहा गया। यूक्रेन को क्या कहा गया है, है ना, बास्केट ऑफ द वर्ल्ड, है ना, इसको आप अना, विश्व के अनाज टोकरी, विश्व अनाज टोकरी इसको कहा गया है, विश्व के अनाज टोकरी इसको कहा गया है, है ना, यूक्रेन को। चलिए तो यूक्रेन बहुत इंपॉर्टेंट है, है ना, अभी तो रूस के साथ ये युद्ध में व्यस्त है। तो यूक्रेन किस लिए फेमस है भाई? तो ये गेहूं की खेती के लिए फेमस है। आते हैं हम आ, इसके बाद आते हैं, देखिए एक फे, एक फेमस जगह है डॉगर बैंक, बहुत ही फेमस जगह है डॉगर बैंक। ये डॉगर बैंक उत्तरी सागर में स्थित है। बैंक है, पैसा जमा करने वाला बैंक मत समझिएगा। ये जो डॉगर बैंक है किस लिए भाई फेमस है, पहले इसका पोजीशन देख लेते हैं। तो नॉर्थ सी, उत्तरी सागर में ये स्थित है डॉगर बैंक। और ये विश्व के आप ऐसे समझिए कि सबसे बड़े मत्स्य ग्रहण क्षेत्र में से एक है, जहां पर दुनिया में सर्वाधिक मछली पकड़ी जाती है। तो डॉगर बैंक किस लिए मशहूर है? तो मत्स्य, आप, आप ऐसा समझिए है ना, कैच मतलब फि, फिश कैचिंग एरिया है, ये दुनिया का लीडिंग फिश कैचिंग एरिया है। डॉगर बैंक क्या है? मत्स्य ग्रहण, मछली है ना, मत्स्य ग्रहण के लिए ये प्रसिद्ध है। ये सब प्रसिद्धि वाली बातें हैं। चलिए इटली का लोम्बार्डी मैदान, लोम्बार्डी मैदान सवाल आता है कि लोम्बार्डी मैदान कहां पर स्थित है? तो ये इटली में स्थित है। चलिए अब इटली का लोम्बार्डी मैदान भाई क्यों फेमस है, थोड़ा सा इसको देख लेते हैं। तो इटली का जो लोम्बार्डी मैदान है ना, ये चावल की खेती के लिए प्रसिद्ध है। चावल की खेती Europe में सबसे ज्यादा होता है इटली के लोम्बार्डी मैदान में। चलिए, एक जगह का नाम है लियोन, ये फ्रांस में है। आप ऐसा समझिए लियोन जो है ना, ये फ्रांस में है। और ये किस लिए फेमस है, तो ये फेमस है रेशम के उत्पादन के लिए। रेशम उत्पादन के लिए आपका लियोन फेमस जगह है। फिर इसके बाद लॉरेन क्षेत्र, देखिए ये सब बहुत इंपॉर्टेंट बातें हैं। लॉरेन क्षेत्र भाई ये भी फ्रांस में है। लॉरेन क्षेत्र फ्रांस में किस लिए प्रसिद्ध है, तो लॉरेन क्षेत्र लौह इस्पात उद्योग के लिए फेमस है, है ना, लौह इस्पात उद्योग के लिए फेमस है। चलिए लॉरेन क्षेत्र, आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्या है। आ गया था मैनचेस्टर, इंग्लैंड का जो मैनचेस्टर है ये सूती वस्त्र के लिए विश्व विख्यात है, है ना। मैनचेस्टर है ना, ये इंग्लैंड में है मैनचेस्टर, और ये किस लिए प्रसिद्ध है भाई, सूती वस्त्र के लिए। चलिए अब इसके बाद आते हैं यार्कशायर। हम आते हैं, अगला है यार्कशायर। यार्कशायर भी इंग्लैंड में है, ठीक है ना, ये जगह का नाम है यार्कशायर, ये भी इंग्लैंड में है और ये ऊनी वस्त्र के लिए फेमस है, ठीक है ना, ये ऊनी वस्त्र के लिए फेमस है। लंदन, लंदन किस लिए फेमस है, देखिए यहाँ पर जलपोत तो बनता ही है, है ना, सीप तो बनता ही है, दुनिया के जितने भी सामानों का री एक्सपोर्ट इसी जगह से होता है ना। आप ऐसे समझिए कि विदेशी सामानों का सामानों का री एक्सपोर्ट है ना, री एक्सपोर्ट के लिए मशहूर है लंदन। और इसके अलावा क्या है, शिप है ना, यहाँ पर जलपोत का निर्माण होता है, है ना, जलपोत का निर्माण के लिए भी ये एक फेमस जगह है लंदन। ये सब हम क्या देख रहे हैं, ये सारी जगह है और ये इन चीजों के लिए ये फेमस है। चलिए हम लोग अपने बिजनेस को आगे लेके चलते हैं। डेनमार्क, देखिए दुनिया में सबसे ज्यादा यदि कोई डेयरी प्रोडक्ट अगर कोई देश निकालता है, दूध से बने सामान, तो वो है सर डेनमार्क। डेनमार्क किस लिए फेमस है, डेनमार्क के प्रसिद्धि का क्या कारण है, तो यहाँ पर दुनिया का ये सबसे बड़ा, आप ऐसा समझिए कि डेयरी उद्योग विकसित है, अपने डेयरी उद्योग के लिए ना ये वर्ल्ड फेमस है। चलिए कुछ और जगह देखते हैं डेनमार्क के अलावा। देखिए लूवर एक फ्रांस में जगह है, ठीक है ना, लूवर एक फ्रांस में जगह है जो कि किस लिए जाना जाता है, ये दुनिया का सबसे बड़ा यहाँ पर आर्ट म्यूजियम है, ठीक है ना, विश्व का सबसे बड़ा, विश्व का सबसे बड़ा, ठीक है ना, आर्ट म्यूजियम यहाँ पर है लूवर में। चलिए तो बच्चों ये सब इंपॉर्टेंट बातें हैं जो कि एग्जामिनेशन दृष्टिकोण से बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए अब हम आते हैं एक जगह का नाम है रिविएरा, रिविएरा घाटी, जो कि फ्रांस और इटली के आ, में स्थित है, ठीक है ना। ये दुनिया के, मतलब अगर कहा जाए कि स्वर्ग, दुनिया में स्वर्ग कहाँ है, दुनिया में बहुत सारे ऐसे जगह हैं, केवल कश्मीरी नहीं है, दुनिया में कई ऐसे जगह को स्वर्ग का दर्जा दिया गया है और उसमें एक जगह है रिविएरा घाटी।
ये दुनिया के टॉप टूरिस्ट स्थानों में से एक है, है ना। केवल कश्मीर वाली बात नहीं है कि दुनिया में स्वर्ग का है तो कश्मीर, कश्मीर के अलावा भी दुनिया में ऐसे कई स्पॉट्स हैं जिनको पैराडाइज का संज्ञा दिया गया है, ठीक है ना। चलिए, तो रिवियरा, रिवियरा घाटी, है ना, रिवियरा घाटी, इसको ना पृथ्वी का स्वर्ग कहा गया है, आप ऐसे समझिए इसकी खूबसूरती के कारण, ठीक है ना। और ये प्रसिद्ध है ना टूरिस्ट स्पॉट, ये है ना दुनिया के टॉप टूरिस्ट स्पॉट्स में से एक, विश्व के है ना टॉप टूरिस्ट है ना स्पॉट में से एक। चलिए, तो ये हमारा रहा फेमस जगह और उनके किस लिए वो फेमस है। चलिए हम लोग बात को हम लोग आगे लेके चलते हैं। ये पॉइंट नंबर हमारा जो था सर ये 25 था। अब हम लोग आते हैं 26 में। चलिए कुछ और बातों को देख लेते हैं। देखिए ओरिएंट रेल मार्ग, ये Europe का सबसे महत्वपूर्ण रेल मार्ग है जो कि पेरिस से लेकर के है ना और वो इस्तांबुल जो टर्की है ना वहां तक है। चलिए ओरिएंट रेल मार्ग 26 को थोड़ा सा देख लेते हैं। चलिए अब यहां से थोड़ा सा बात को आगे लेके चला जाए। ओरिएंट रेल मार्ग, ठीक है ना। अब हमारा अगला है ओरिएंट रेल मार्ग, Europe का सबसे महत्वपूर्ण रेल मार्ग है। कहां से कहां तक है ये भाई? पेरिस से कहां तक चलता है? पेरिस मतलब फ्रांस से लेकर के ये इस्तांबुल है ना, ये तक चलता है, इस्तांबुल तक चलता है। टर्की, टर्की में है इस्तांबुल, ठीक है ना, ये इस्तांबुल तक चलता है। ये Europe का सबसे महत्वपूर्ण रेलवे मार्ग है। यह Europe का सबसे महत्वपूर्ण, ठीक है ना, रेल मार्ग है। चलिए आते हैं, देखिए दुनिया में जितने भी महादेश हैं उसमें सबसे ज्यादा आंतरिक जलमार्ग का विकास Europe में हुआ है, ठीक है ना। अगर कहा जाए इनलैंड वाटरवेज का सबसे ज्यादा विकास जो हुआ ना, जितने भी महादेश एशिया, अफ्रीका, दक्षिण अमेरिका, उत्तरी अमेरिका, तो सर्वाधिक जो वाटरवेज का इस्तेमाल विकास हुआ है वह Europe में हुआ है, ठीक है ना। आंतरिक जलमार्गों का सर्वाधिक विकास कहाँ पर हुआ है भाई? चलिए आंतरिक, ठीक है ना, जलमार्गों का, जलमार्गों का, ठीक है ना, सर्वाधिक विकास, सर्वाधिक विकास कहाँ पर हुआ है? तो ये सर हुआ है Europe में हुआ है। चलिए अब हम आते हैं, देखिए विश्व में संतरा का सबसे बड़ा निर्यातक देश कौन है? तो वो स्पेन है। विश्व में संतरा का सबसे बड़ा निर्यातक देश और वह स्पेन है। चलिए हम कह सकते हैं कि विश्व में, विश्व में संतरा का सबसे बड़ा है ना, निर्यातक देश, निर्यातक देश जो है वो है स्पेन है। चलिए आते हैं पॉइंट नंबर 29 की तरफ, आते हैं पॉइंट नंबर 29 की तरफ। देखते हैं कि पॉइंट नंबर 29 में हमें क्या करना है। अब पॉइंट नंबर 29 में हम लोग लेके चलेंगे कुछ नदी और उनसे जुड़े हुए शहर। इनसे सवाल आपको समझिए कि आना ही आना है, नहीं का कोई बात ही नहीं हो सकता है, ठीक है ना। चलिए अब हम लोग थोड़ा सा इंपॉर्टेंट बात कर लेते हैं कि कौन से शहर किस नदी के किनारे है। अब हम बात करेंगे शहर, ठीक है ना, या नगर आप उसको जो कह लीजिए, और फिर नदी। और इसे ये इसमें सिर्फ वही शहर और नगर को रखा गया है जिसका संबंध Europe से हो, ठीक है ना। चलिए तो इसमें सबसे पहले आते हैं बर्लिन। सबसे पहले आते हैं बर्लिन। ये बर्लिन कहाँ है भाई? तो बर्लिन है जर्मनी में, ठीक है ना, बर्लिन है जर्मनी में। और ये किस नदी के किनारे है? तो ये स्प्री नदी के किनारे है। सवाल अक्सर आता है, मैचिंग करने के लिए भी देता है और इनसे सवाल अक्सर आपको देखने को मिलेगा। चलिए तो जो बर्लिन जो शहर है ये आता है स्प्री नदी के किनारे। चलिए कोलोन, चलिए कोलोन भी एक शहर है, ये भी जर्मनी में है, ठीक है ना, कोलोन, और ये राइन नदी के किनारे है। चलिए इसके बाद है बोन, बर्लिन और बोन ये पहले पूर्वी और पश्चिमी जर्मनी की ये राजधानियां थी, ठीक है ना, तो ये भी जर्मनी में है और ये आता है, ये भी राइन नदी के किनारे है। हैमबर्ग, अगला हमारा शहर का नाम है हैमबर्ग, और ये हैमबर्ग भी है ना, ये सर जर्मनी में है और ये जो है ना एल्बे नदी के किनारे है। चलिए इसके बाद आते हैं बेलग्रेड, इसके बाद आते हैं बेलग्रेड, सर्बिया में है। बेलग्रेड कहाँ पर है? सर्बिया में। ये सब भी आपको ये बहुत काम की चीज है, ठीक है ना, अक्सर मैच करने को देता है कि सर्बिया की राजधानी अब बेलग्रेड। ये सारे अक्सर वर्ल्ड अगर आप न्यूज सुनिएगा तो अक्सर ये सब न्यूज में रहने वाले शहर हैं। ये डेन्यूब नदी के किनारे है, बेलग्रेड जो है ना ये डेन्यूब नदी के किनारे है। चलिए अगला आते हैं बुडापेस्ट, अगला आते हैं बुडापेस्ट, है ना, तीन इंपॉर्टेंट शहर है इसमें, तीनों राजधानियां हैं। बुडापेस्ट हंगरी की राजधानी है, ठीक है ना, और ये भी डेन्यूब के किनारे है। वियना, वियना किसकी राजधानी है? वियना ऑस्ट्रिया की राजधानी है, ऑस्ट्रिया, ऑस्ट्रेलिया नहीं, हाँ ऑस्ट्रिया की राजधानी है और ये भी डेन्यूब नदी के किनारे है। चलिए हम लोग आगे देखते हैं वार्सा, है ना, अब हम आगे देखते हैं वार्सा। ये वार्सा कहाँ पर है भाई? ये पोलैंड की राजधानी वार्सा है, ठीक है ना, और ये विस्तुला नदी के किनारे है, ये विस्तुला नदी के किनारे है। चलिए पेरिस, है ना, ये फ्रांस की राजधानी है, ठीक है ना, ये फ्रांस की राजधानी है और ये किस नदी के किनारे? तो सीन नदी के किनारे है। चलिए मिलान, मिलान इटली में है, ठीक है ना, मिलान इटली में है और ये जो है वो पो नदी के किनारे है। एक इंपॉर्टेंट बात देखिए, ये जो पो नदी है इसको इटली का गंगा कहा गया है, पो को है ना इटली का गंगा कहा गया है, इटली का गंगा कहा गया है।
चलिए, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है। चलिए, मैड्रिड स्पेन में है, ठीक है ना, स्पेन की राजधानी है मैड्रिड, है ना, ये स्पेन में है। और ये किस नदी के किनारे है? तो ये मैजिया नदी के किनारे है। चलिए, मैड्रिड जो है ना मैजिया नदी के किनारे है। क्यू, आजकल ये तो चर्चा में है, यूक्रेन की, ये आप ऐसा समझिए कि यूक्रेन की राजधानी क्यू है, ठीक है ना। चलिए, तो हम लोग बात को लेके चलते हैं। ये ये क्यू है, किसकी राजधानी है? यूक्रेन की राजधानी है, ठीक है ना। और ये किस नदी के किनारे है? तो नीपर नदी के किनारे है। चलिए, इसके बाद आते हैं लंदन, तो आप सभी जानते ही हैं लंदन इंग्लैंड की राजधानी है। और ये किस नदी के किनारे है? तो ये टेम्स नदी के किनारे है। चलिए, और इसके बाद आते हैं तो रोम, और रोम किसके किनारे है? तो रोम जो है वो टाइबर नदी के किनारे है। और रोम जो है वो टाइबर नदी के किनारे है। रोम इटली, इटली की राजधानी रोम, ठीक है ना। चलिए, और ये किसके किनारे? तो ये टाइबर नदी के किनारे है। बच्चों, आज के हमारे वीडियो सेशन में बात इतना ही। तो ये सब बातें जो Europe से रिलेटेड बातें हैं, बहुत एग्जामिनेशन दृष्टिकोण से अगर बात करें तो बहुत ही इंपॉर्टेंट बातें हैं। लेकिन आपका ये जो वर्ल्ड सीरीज जो ज्योग्राफी हम लोगों ने स्टार्ट किया है, अभी आगे जारी रहेगा। अभी आगे हमको अभी और भी कॉन्टिनेंट्स के बारे में बात करना है हमें। तो आज की बात हमारा इतना ही। Thank you very much.